जय माता रानी दोस्तों, neeta vikram चैनल में आपका स्वागत है। मैं हूं आपकी दोस्त नीता। जल्दी से माता रानी के नाम का जयकारा लगाइए और कमेंट सेक्शन में जय माता रानी ज़रूर लिखिए। दोस्तों, गणेश चतुर्थी का व्रत आप सबने सुना ही होगा। इसको करने से भगवान श्री गणेश शीघ्र प्रसन्न हो जाते हैं और आपकी सभी मनोकामनाएं पूरी कर देते हैं। भगवान गणपति का पूजन करने से हर कार्य निर्विघ्न संपन्न हो जाता है। जो भी गणपति भगवान की कृपा प्राप्त कर लेता है उसके जीवन में कुछ भी असंभव नहीं रह जाता, क्योंकि उसके जीवन में बुध ग्रह बहुत ही शुभ फल देने लगता है। दोस्तों, भगवान गणपति को बुध ग्रह का स्वामी भी बताया जाता है, इसलिए गणपति पूजन विशेष तौर पर बुधवार के दिन करा जाता है। इसके अलावा चतुर्थी की तिथि विशेष तौर पर गणपति जी को समर्पित है, क्योंकि इस दिन पे भगवान श्री गणपति का जन्म हुआ था। दोस्तों, हर मास में दो चतुर्थी आती हैं। शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा के पश्चात जो चतुर्थी आती है उसे कृष्ण पक्ष की चतुर्थी कहते हैं और साथ ही साथ संकटा चतुर्थी कहते हैं। ऐसा कहते हैं इस दिन पर व्रत रखने से भगवान गणेश आपके जीवन के सभी विघ्न बाधाओं का नाश कर देते हैं। आप इस दिन पर व्रत रखने से संतान की प्राप्ति होती है, घर परिवार में सभी कुछ सकुशल होने लगता है। जिन लोगों की शादी नहीं हो रही या शादी में विघ्न बाधाएं आ रही हैं, वह भी इस व्रत को करने से दूर हो जाती हैं और गणेश जी हर तरह के संकटों का नाश करके लोगों की रक्षा करते हैं। दोस्तों, इसके पश्चात जो अमावस्या की तिथि के बाद शुक्ल पक्ष की चतुर्थी होती है उसे विनायक चतुर्थी कहा जाता है। भाद्रपद मास में शुक्ल पक्ष की चतुर्थी को खास महत्व दिया जाता है और इसे विनायक चतुर्थी के नाम से बनाया जाता है। दोस्तों, वरदान देने के कारण भगवान श्री गणेश को विनायक रूप में पूजा जाता है, क्योंकि इस दिन पर व्रत रखने से वह सभी तरह का मनोवांछित मनोकामना पूरी होने का वरदान देते हैं। भगवान गणेश यदि आप पे प्रसन्न हो जाते हैं तो आपके जीवन में ज्ञान और धैर्य प्राप्त होता है, जिससे कि आप अपने जीवन में तरक्की करते हैं और हर तरह की इच्छा प्राप्त हो जाती है। विनायक चतुर्थी के दिन पर यदि व्रत रखा जाता है तो उससे भगवान श्री गणेश बहुत अधिक प्रसन्न होते हैं। दोस्तों, चतुर्थी की तिथि के कुछ विशेष नियम हैं जिनका आपको अवश्य पालन करना चाहिए। भगवान गणेश का पूजन इत्यादि तो करना ही चाहिए। सुबह के समय सभी कार्यों से निवृत्त हो जाएं और गणपति जी की उपासना ज़रूर करें। गणेश भगवान को सिंदूर ज़रूर अर्पित करना चाहिए। उन्हें लाल रंग अत्यधिक प्रिय होता है, इसलिए इस दिन पूजन करने के लिए पीले या लाल रंग के वस्त्रों को ही धारण करना चाहिए। गणपति पूजा में उन्हें सिंदूर अर्पित करके भगवान गणपति को चावलों का अक्षत चढ़ाना चाहिए। दोस्तों, अक्षत यानी जिसका क्षय ना हुआ हो, यानी दोस्तों यह जो चावल आप गणपति भगवान पे अर्पित करेंगे यह बिना टूटे हुए चावल होने चाहिए। इस तरह से भगवान गणपति पे चावल अर्पित करने से आपकी हर तरह की इच्छाएं पूरी हो जाती हैं। और दोस्तों, जितनी बार आप गणपति भगवान का पूजन करते रहें उस बीच में ओम गंग गणपताय नमः इस मंत्र का विशेष तौर पे आपको जाप करते रहना है। जब भी आप सिंदूर लगाएं, भगवान गणपति पे चावल अर्पित करें, भगवान गणपति पे दूर्वा अर्पित करते समय भी यही मंत्र आपको बोलते रहना है। दोस्तों, दूर्वा भगवान गणपति को अत्यंत प्रिय है, वह उसे बहुत ही ज़्यादा पसंद करते हैं क्योंकि दूर्वा अमृतमयी है। इसलिए दोस्तों, दूर्वा चढ़ाते समय भगवान गणपति के शीश या कानों के पास में दूर्वा अर्पित करी जाती है। गणपति भगवान को पैरों में दूर्वा अर्पित नहीं करी जाती है। इस तरह से भगवान गणपति पे दूर्वा चढ़ाई जानी चाहिए और भगवान गणपति को उनके पसंदीदा मोदक का भोग लगाया जाता है। दोस्तों, मोदक की अनुपस्थिति में गणपति भगवान को किसी भी मिठाई का भोग आप लगा सकते हैं, परंतु ध्यान रखिए गणपति जी के भोग में भूल से भी आपको तुलसी नहीं लगानी चाहिए क्योंकि गणपति की पूजा में तुलसी का निषेध होता है। ऐसा करने से गणपति भगवान रुष्ट हो जाते हैं और आपको आपकी पूजा का फल प्राप्त नहीं होता। इस तरह से गणपति भगवान की पूजा करने से सभी तरह की विघ्न बाधाओं का नाश हो जाता है। गणपति चतुर्थी के दिन पर व्रत रख के दोस्तों आपको अपनी वाणी में बहुत ही ज़्यादा संयम रखना चाहिए क्योंकि गणपति देव बुध के देवता हैं, बुध ग्रह वाणी का स्वामी होता है। यदि इस दिन आप भूल से भी किसी की बुराई भलाई करते हैं, असत्य वचन कहते हैं, तो इससे भी आपको पाप लगता है। आपको ऐसा करने से बचना चाहिए। गणेश चतुर्थी के दिन पर शाम के समय गणपति भगवान का पूजन करना चाहिए। जैसे कि दोस्तों, हम साल में कई बार गणेश चतुर्थी पे पूजन करते हैं। जब करवा चौथ का व्रत होता है तो गणेश चतुर्थी के ही दिन यह पूजन हम पति की लंबी आयु के लिए करते हैं। और जब जनवरी के माह में तिल चौथ का व्रत होता है तो यही व्रत हम संतान के सभी कष्टों को नाश करने के लिए रखते हैं। तो दोस्तों, शाम के समय गणपति पूजा के लिए चंद्रमा को अर्घ्य देना अत्यंत ही शुभ बताया गया है। रात्रि के समय एक लोटा जल में थोड़ा सा कच्चा दूध, साबुत चावल, थोड़ी सी मिश्री डालकर आपको गणपति भगवान को इन सभी चीज़ों के साथ याद करते हुए अर्घ देना चाहिए और ऐसा सोचना चाहिए जैसे चंद्रमा को देखते हुए आप गणपति भगवान का पूजन कर रहे हैं। गणपति भगवान की पूजा से आपके जीवन की सभी उपद्रव, विघ्न बाधाएं शांत हो जाती हैं। गणपति जी की इच्छा होती है तो हर कार्य में आपको सफलता प्राप्त होने लगती है। दोस्तों, गणपति जी विघ्नों का हरण करते हैं, इसलिए उन्हें विघ्नहर्ता, दुखहर्ता गणपति महाराज के नाम से जाना जाता है। सभी देवों में प्रथम पूज्य हैं, इसलिए वह देवों के भी जीवन में जो भी विघ्न बाधाएं आती हैं उनको भी हरते हैं और मंगल कार्य करते हैं। इसलिए गणपति जी की प्रार्थना करते हुए हमेशा उन्हें विघ्नहर्ता के नाम से बुलाया जाता है।
दोस्तों, पूरे भारत में गणपति भगवान के कई मंदिर हैं। यदि आपके घर के आसपास भी गणपति जी का कोई मंदिर हो तो वहाँ जाकर गणेश चतुर्थी के दिन पर गणपति भगवान का दर्शन करने से, उन्हें दूर्वा, लाल पुष्प और अक्षत इत्यादि अर्पित करने से भी आपको इस व्रत में कई गुना पुण्य की प्राप्ति होती है। दोस्तों, गणेश जी का पूजन करने से हर तरह के विघ्न बाधाएं शांत हो जाती हैं और जीवन में सफलता मिलने लगती है। कई तरह के योग संयोग बनने लगते हैं। दोस्तों, संकट हरण गणेश जी महाराज के बारे में इस तरह से बताया गया है। एक बार पूरे ब्रह्मांड में संकट छा गया, तब सभी भगवान शिव के पास पहुंचे और उनसे इस समस्या का निवारण हेतु प्रार्थना करने लगे। उस समय कार्तिकेय जी एवं गणेश जी वहीं मौजूद थे। तब माता पार्वती ने शिव जी से कहा, हे भोलेनाथ, आप इन दोनों बालकों में से इस कार्य हेतु किसी एक का चुनाव कर लीजिए। तब शिव जी ने गणेश जी और कार्तिकेय जी से अपने समीप बुलाकर कहा, तुम दोनों में जो सबसे पहले इस पूरे ब्रह्मांड का चक्कर लगाकर आएगा, मैं उसी को सृष्टि के दुखों का हरण करने का कार्य सौंप दूंगा। इतना सुनते ही कार्तिकेय जी अपना वाहन मयूर उठाकर उस पर सवार होकर चले गए। लेकिन गणेश जी वहीं पर खड़े रहे और सोचते रहे कि मेरे माता-पिता ही मेरे पूरे ब्रह्मांड हैं। और उन्होंने अपने माता-पिता की एक परिक्रमा ली और वहीं आकर बैठ गए। कार्तिकेय जी जब अपनी परिक्रमा पूरी करके आए तब वहाँ उन्होंने गणेश जी को उसी तरह बैठा हुआ देखा। तब उन्होंने भगवान शिव से पूछा कि बताइए कौन हम दोनों में से विजयी हुआ। इस पे भगवान शिव ने गणेश भगवान को विजयी ठहराया और उन्हें सभी तरह के विघ्न बाधाओं और संकटों का हरण करने वाला देव चुना गया। इसलिए कष्टों को दूर करने के लिए सभी घरों के लोगों को गणेश चतुर्थी का व्रत करना चाहिए। रात्रि के समय चंद्रमा को अर्घ देकर पूजन उपवास खोलना चाहिए। ऐसा करने से गणपति भगवान की विशेष कृपा प्राप्त होती है। इस दिन किसी की बुराई भलाई नहीं करनी चाहिए। आपको सात्विकता का विशेष तौर पे ध्यान रखना चाहिए। ऐसा करने से गणपति भगवान शीघ्र प्रसन्न हो जाते हैं और सभी तरह की मनोवांछित फलों की प्राप्ति हो जाती है। दोस्तों, शिव भगवान के पुत्र होने के साथ ही साथ कई ग्रंथों के रचयिता भी हैं। भगवान श्री गणेश बुद्धि रिद्धि सिद्धि के दाता हैं। भगवान श्री गणेश की शरण में जाके उनका वंदन करने से हर तरह के पाप नष्ट हो जाते हैं। दोस्तों, गणेश अथर्वशीर्ष का पाठ करना विशेष तौर पे फलदायी बताया गया है। ऐसा करने से गणपति भगवान की कृपा आपको प्राप्त होती है। ऐसा कहा जाता है गणेश अथर्वशीर्ष का यदि 1000 पाठ करा जाए तो इस तरह से किसी भी तरह के विघ्न बाधा या संकट को शांत करा जा सकता है।
आप भी कोशिश करके गणेश चतुर्थी के दिन पे गणेश अथर्वशीर्ष का पाठ सुनिए या फिर ज़रूर करिएगा। ऐसा करने से गणेश भगवान की विशेष कृपा आपको प्राप्त होती है। साथ ही साथ गणेश जी के 21 नामों का जाप भी करा जाता है। हर संकट से वो निवारें, देवों में अग्रणी वो कहलाते, ऐसे भगवान को वंदन, शीश झुकाकर गणपति को नमन। ऐसा सोचते हुए अपना पूरा दिन आपको निकालना चाहिए। विघ्नहर्ता दुखहर्ता हैं गणपति महाराज, देवों में देव करते सब पर राज। हो मंगल जीवन में सदैव आपके सभी हो पूरी कामनाएं, ऐसी कामना मैं करती हूँ। और दोस्तों, अगर आज का ये वीडियो आपको पसंद आया है तो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। वीडियो के नीचे बने हुए लाल रंग के सब्सक्राइब के बटन को प्रेस करिए, बाजू में बनी हुई घंटी या बेल के आइकन को प्रेस करिए और इसी तरह के ज्ञानवर्धक वीडियो प्राप्त करते रहिए। चैनल से जुड़े रहिए। इस वीडियो को भी ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ ज़रूर शेयर करिए। अगली बार फिर आपसे मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्ते दोस्तों।